नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel senani news में। दोस्तों, उद्योगपति गौतम अडानी की company Adani defence and aerospace Kanpur के डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर में गोला बारूद और हथियारों की फैक्ट्री लगाने जा रही है। कंपनी का दावा है कि यह दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा ammunition complex होगा। इसमें आधुनिक तकनीक से उच्च गुणवत्ता के हथियार बनाए जाएंगे जो भारतीय सेना के काम आएंगे। साथ ही ये हथियार मित्र राष्ट्रों को भी निर्यात किए जाएंगे। अधिकारियों का कहना है कि सुरक्षा उपकरणों के स्वदेशीकरण की दिशा में यह फैक्ट्री मील का पत्थर साबित होगी। कंपनी के सीईओ आशीष राजवंशी का कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का atmnirbhar bharat की नीति को साकार करने के लिए उत्तर प्रदेश डिफेंस कॉरिडोर के Kanpur Node में हम दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा इंटीग्रेटेड ammunition complex बनाने जा रहे हैं। इसमें आधुनिक तकनीक के उपयोग से छोटे और मध्यम क्षमता के उच्च गुणवत्ता वाले हथियार बनाए जाएंगे। साथ ही यहाँ कम दूरी की एयर डिफेंस मिसाइलें भी बनाई जाएंगी। आशीष राजवंशी ने बताया कि हमारी यह आयुध फैक्ट्री सरकार के पाँच बिलियन डॉलर के सुरक्षा उपकरणों के निर्यात लक्ष्य को प्राप्त करने में काफ़ी मददगार साबित होगी। इसके लिए पिछले हफ्ते कंपनी ने Kanpur के डिफेंस कॉरिडोर में चार सौ निन्यानवे एकड़ ज़मीन की रजिस्ट्री कराई है। इसके लिए उत्तर प्रदेश सरकार कई प्रकार की छूट दे रही है। शुरुआती चरण में कंपनी द्वारा फैक्ट्री में पंद्रह सौ करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा और इसमें पंद्रह सौ लोगों को रोजगार मिलेगा। Adani defence and aerospace के नाम पर कई उपलब्धियां दर्ज हैं। कंपनी ने अनमैन्ड एरियल व्हीकल भी बनाया है। कंपनी के सीईओ राजवंशी ने बताया कि हाल की वैश्विक घटनाओं ने इस बात को और पुष्ट किया है कि रक्षा और सुरक्षा में आत्मनिर्भरता को तेज करना होगा। इस फैक्ट्री के लिए लखनऊ में जून में आयोजित ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में कंपनी का उत्तर प्रदेश सरकार के साथ समझौता हुआ था। अब जमीन की रजिस्ट्री हो जाने के बाद इसमें काफ़ी तेजी आने की बात कही जा रही है। तो दोस्तों, हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं। साथ ही हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर लें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।